कोरबा के DIPKA POLICE पर जबरन चालान काटने का आरोप लगाया कोल कर्मियों ने। गेवरा खदान में कार्यरत कर्मियों ने दीपका थाना प्रभारी सहित पुलिस कर्मियों पर जबरन चालान काटने का आरोप लगाते हुए महाप्रबंधन से शिकायत की है। उनका कहना है कि इमरजेंसी पास होने के बावजूद 200 से 500 रुपए का चालान काटा जाता है। राशि नहीं होने पर अभद्रता की जाती है। गेवरा क्षेत्र के लगभग 100 कर्मचारियों ने महाप्रबंधन को पत्र लिखकर कहा है कि सुबह ऊर्जा नगर चौक के पास दीपका थाना प्रभारी अपने स्टाफ के साथ उपस्थित रहते हैं। पूछताछ किए जाने पर ड्यूटी जाने के बाद कहते हुए उन्हें इमरजेंसी पास व परिचय पत्र भी दिखाया जाता है। इसके बावजूद पुलिस का कहना होता है कि पास को नहीं मानते, बाहर घूमने की बात कहते हुए भी चालान काटा जाता है, जबकि उनके पास सामान्य परिचय पत्र पहले से है। इधर दीपका थाना प्रभारी हरीश तांडेकर का कहना है कि कर्मियों का आरोप गलत है। प्रशासन ने स्पष्ट कहा है कि इमरजेंसी ड्यूटी करने वाले कर्मियों को अपना पास गले में लटका कर रखना है ताकि पुलिस को तत्काल दिखाया जा सके, लेकिन कई कर्मचारी व श्रमिक नेता अपना पास घर पर छोड़कर जाते हैं या फिर गले में लटका कर नहीं रखते, इसलिए कार्रवाई की जा रही है। अभद्रता किए जाने का आरोप बेबुनियाद है। MEDIA4SUPPORT के लिए राजेश साहू की रिपोर्ट।